हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? मैं आपका फ्रेंड सी ए शमसुल आरफीन एक बार फिर आप लोगों का स्वागत कर रहा हूं Income Tax Practitioner Course में। और फ्रेंड्स, हमारा कौन सा टॉपिक चल रहा था? अगर आप लोगों ने मेरा प्रीवियस वीडियो देखा है तो हमें पता है कि हमारा TDS का कॉन्सेप्ट चल रहा था। और TDS के कॉन्सेप्ट में हमने काफ़ी चीज़ें कवर कर ली थी, जैसे TDS क्या होता है और TDS को इंट्रोड्यूस करके गवर्नमेंट को क्या-क्या फ़ायदे हैं, और TDS का पेमेंट की ड्यू डेट क्या होती है और कौन TDS डिडक्ट करता है। ये सारी चीज़ें हमने अपने पार्ट वन में, आ, देख ली थी, पढ़ लिया था। अगर आपने पार्ट वन नहीं देखा है तो मैं उन लोगों से रिक्वेस्ट करूंगा कि आप पहले पार्ट वन देखें ताकि आपको पार्ट टू और अच्छे से समझ में आए फ्रेंड्स। तो फ्रेंड्स आगे चलते हैं और आज हम आगे के कॉन्सेप्ट कवर करने वाले हैं। उससे पहले मेरे channel को सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर आप अपना career बनाना चाहते हैं Income Tax की फील्ड में, GST की फील्ड में, या आप अपना career को एक नया डायरेक्शन देना चाहते हैं, तो ऐसे ही लोगों के लिए ये channel है, ये प्लेटफॉर्म है जहां हम और आप मिलकर हर रोज़ कुछ नया सीखते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो वीडियो को, वीडियो को लाइक करिए, channel को सब्सक्राइब कीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, आप बिल्कुल भी टाइम वेस्ट नहीं करते हैं और सीधे चलते हैं अपने मेन पार्ट की तरफ। फ्रेंड्स, लास्ट लेक्चर में हमने ये देखा था कि अगर कोई पर्सन TDS काटता है तो उसे कब पे करना होता है, इन शॉर्ट ड्यू डेट क्या होती है TDS के पेमेंट की। आज हम देखेंगे कि जो TDS return फाइल होते हैं उनकी क्या ड्यू डेट होती है। ठीक है फ्रेंड्स, देखिए फ्रेंड्स, ड्यू डेट ऑफ जो रिटर्न होती है TDS की, जो TDS return होते हैं वो क्वार्टरली बेसिस पे फाइल किए जाते हैं। ठीक है, तो साल में चार क्वार्टर होते हैं, तो उस हिसाब से जो TDS के रिटर्न्स होते हैं वो साल में चार बार फाइल किए जाते हैं। तो जो TDS return होते हैं, अ, वो क्वार्टरली बेसिस पे फाइल किए जाते हैं। उनकी अगर ड्यू डेट की बात करें तो जो फर्स्ट क्वार्टर होता है, ठीक है, वो कब खत्म हो रहा है? थर्टी जून, वहाँ से एक महीना यानी कि थर्टी फर्स्ट जुलाई। जो सेकंड क्वार्टर होता है हमारा, उसकी जो ड्यू डेट होती है वो थर्टी फर्स्ट अक्टूबर होती है। जो हमारा थर्ड क्वार्टर होता है अक्टूबर से दिसंबर का, उसकी ड्यू डेट होती है थर्टी फर्स्ट जनवरी। तो जनवरी से मार्च जो हमारा फोर्थ क्वार्टर है उसकी ड्यू डेट थर्टी अप्रैल ना होकर के थर्टी फर्स्ट मई होती है। क्यों? क्योंकि जो फोर्थ क्वार्टर होता है उसका जो रिटर्न होता है उसमें ज़्यादा डिटेल देनी पड़ती है, थोड़ा सा रिटर्न जो उसका होता है वो लेंदी होता है, इसीलिए थोड़ा सा ज़्यादा टाइम, अ, दिया गया है। आप जब क्वार्टर ख़त्म होता है, लास्ट क्वार्टर, क्वार्टर फोर, वहाँ से सिक्सटी डेज यानी कि दो महीना यानी कि थर्टी फर्स्ट मई तक आप उसको फाइल कर सकते हैं।
ठीक है फ्रेंड्स, तो ये हमने देखी है ड्यू डेट कि जो पर्सन TDS को डिडक्ट करता है तो ऐसा नहीं है वो TDS काट के अपनी जेब में रख लेता है, उसको पे करना होता है सेंट्रल गवर्नमेंट को, और जब वो TDS पे कर देता है उसके बाद उसको क्वार्टरली बेसिस पर TDS का रिटर्न फाइल करना होता है। अब TDS का रिटर्न कैसे फाइल करते हैं ये हम जब हम TDS का प्रैक्टिकल कवर करेंगे उसमें देखेंगे कि TDS का रिटर्न कैसे फाइल किया जाता है। अभी हम ये देखते हैं कि क्या ड्यू डेट है। तो TDS return में सारी डिटेल जाती है कि भाई किसका TDS काटा है, कब काटा है, कितने परसेंट से काटा है, कितने अमाउंट का काटा है, क्यों काटा है, ये सारी चीज़ें हमें TDS return में बतानी होती हैं गवर्नमेंट को, इसीलिए फाइल किया जाता है TDS का रिटर्न। ठीक है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं। अब हम देखते हैं कि जब भी TDS या तो आपको डिडक्ट करना है या आप किसी को पेमेंट कर रहे हैं जिसके ऊपर TDS आपको काटना है, तो इन सारी चीज़ों के लिए जो इम्पोर्टेंट डॉक्यूमेंट्स हैं वो क्या है फ्रेंड्स, पैन। जिसका भी आपको TDS डिडक्ट करना है या आप चाहते हो कि आपका TDS, अ, डिडक्ट किया जाए तो आपको क्या फर्निश करना पड़ेगा, पैन। पैन फर्निश करना मैंडेटरी रिक्वायरमेंट है फ्रेंड्स। क्या लिखा हुआ है, both deductor and deductee have to compulsorily quote PAN of the deductee. Deductee हमने फर्स्ट पार्ट में देखा था, जिसका TDS डिडक्ट होता है, जिसका TDS काटा जाता है, उसे बोलते हैं डिडक्टी। इन ऑल करस्पॉन्डेंस, चाहे वो बिल हो, वाउचर हो, कोई भी डॉक्यूमेंट्स हो, तो जिस भी पर्सन का TDS डिडक्ट होने वाला है या जिस भी पर्सन का TDS डिडक्ट करना है उसका पैन होना बहुत ज़रूरी है। बिकॉज जो आप TDS काटते हो वो कहाँ पर चढ़ाते हो, उस सामने वाले पर्सन के पैन के ऊपर। ठीक है फ्रेंड्स, तो पैन फर्निश करना बहुत इंपॉर्टेंट है। अब क्वेश्चन ये होता है कि सर अगर किसी का पैन ना हो या कोई पैन ना देना चाहे तो क्या होगा। देखिए उस केस में आपके ऊपर थोड़ी सी पेनाल्टी कह सकते हो, या जो आपका TDS काटा जाएगा वो थोड़ा सा हायर रेट से काटा जाएगा। ठीक है, तो लिखा हुआ है in case of failure to provide PAN, तो जो रेट ऑफ TDS हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, हायर ऑफ द फॉलोइंग, इन तीनों में से जो भी ज़्यादा है, या तो कोई रेट लिखा हो किसी एक्ट में, ठीक है, या कोई फाइनेंस एक्ट में कोई रेट स्पेसिफिकली, अ, बताया गया हो, ये भी नहीं है तो 20%, इन तीनों में जो भी हाईएस्ट है उस रेट से आपका TDS कट जाएगा अगर आपने पैन नहीं दिया। तो फ्रेंड्स पैन ना देने पर आपका जो TDS है वो बहुत हाई रेट से कट जाएगा। तो इससे अच्छा ये है कि आप जब भी किसी का TDS काटे या कोई आपका TDS काटे तो पैन जरूर फर्निश करें, ये इंश्योर करिए कि आपका पैन वहां पर लगा होना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, अगर कोई इनकरेक्ट पैन दे दे तो क्या होगा? तो देखिए, अगर कोई इनकरेक्ट पैन देता है तो वो ऐसा माना जाएगा कि आपने पैन दिया ही नहीं है। If PAN provided is invalid और does not belong to the deductee, it shall be deemed that the deductee has not furnished his PAN. ये माना जाएगा कि आपने अपना पैन दिया ही नहीं है अगर आपने जो पैन दिया है वो इनकरेक्ट है। तो ये भी इंश्योर करिए कि जो आपने पैन दिया है वो करेक्ट होना चाहिए। ठीक है फ्रेंड्स, आगे चलें। अभी तक तो हमने बात कर ली कि ड्यू डेट क्या होती है पेमेंट की, ड्यू डेट क्या होती है रिटर्न की, पैन देना ज़रूरी होता है, पैन ना देने पर क्या होता है। अब हम देखते हैं आपको TDS डिडक्ट करना था, ठीक है, बट आपने TDS नहीं डिडक्ट किया या फिर डिडक्ट किया लेट डिडक्ट किया, तो इन सारे केसेस में क्या सर हमारे ऊपर कोई पेनाल्टी पड़ जाएगी? बिल्कुल, कोई भी लॉ हो, जब जब आप करेंगे पाप तो आपके ऊपर एप्लीकेबल हो जाएगी सज़ा। तो जब पाप होगा तो भगवान, हमने सुना है ना, जब जब पाप बढ़ता है तो भगवान धरती पर आते हैं। उसी तरह अगर आप Income Tax में पाप करोगे तो प्रोविजंस आ जाते हैं पेनाल्टी के। तो देखते हैं किस पाप की कौन सी सज़ा मिलती है। देखिए फ्रेंड्स, अगर आपने TDS काटा ही नहीं या काटा और गवर्नमेंट को पे नहीं किया तो उस केस में क्या होगा? पहला देखिए, लेट डिडक्शन, यानी आपको TDS आज काटना चाहिए था, आपने TDS काटा कब? एक महीने बाद, दो महीने बाद। उस केस में क्या होगा? सिंपल इंटरेस्ट लगेगा वन परसेंट पर मंथ और पार्ट ऑफ द मंथ। कभी भी लॉ में लिखा हो पार्ट ऑफ द मंथ तो उसको ऐसे लिया जाता है कि पूरा महीना। जैसे अगर डेढ़ महीना होगा तो एक महीना पूरा, और अगर आधा महीना है तो उसको आधा महीना महीना नहीं माना जाएगा, उसको पूरा महीना माना जाएगा। अगर ढाई महीने तो उसको क्या माना जाएगा? तीन महीने। अगर कोई कह रहा है कि साढ़े तीन महीने तो उसको माना जाएगा चार महीने। ये मतलब निकलता है पर मंथ और पार्ट देयर ऑफ का। तो क्या लिखा हुआ है लॉ में? वन परसेंट पर मंथ और पार्ट ऑफ द मंथ। तो अगर पार्ट ऑफ द मंथ भी है तो उसको पूरा महीना माना जाएगा। ठीक है सर, लेकिन कब से कब तक का इंटरेस्ट लगेगा? लिखा हुआ है from date on which tax should have been deducted. उस दिन जिस दिन TDS काट लेना चाहिए था उस दिन से लेकर up to the date on which such tax was actually deducted, जिस दिन एक्चुअल में TDS डिडक्ट हुआ, जिस दिन होना चाहिए था वहां से लेकर जिस दिन एक्चुअल में हुआ वहां तक, इस पूरे पीरियड का एक परसेंट सिंपल इंटरेस्ट पे करना पड़ेगा। समझ में आ रहा है फ्रेंड्स? अभी हम इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं।
उससे पहले देखते हैं लेट पेमेंट। हमने TDS तो काट लिया लेकिन उसको पेमेंट उसका डिले कर दिया, तो यहाँ पर थोड़ा सा ज़्यादा हो जाएगा बिकॉज आपने पैसा काट के अपनी जेब में रख लिया, तो आपने थोड़ी ज़्यादा बड़ा पाप किया है, तो बड़ा पाप किया है तो इंटरेस्ट थोड़ा सा ज़्यादा हो गया है। यहाँ पर इंटरेस्ट लगेगा 1.5%, 1.5% लगेगा पर मंथ। और यहाँ पर भी क्या लिखा हुआ है, पार्ट ऑफ द मंथ। ठीक है, कब से? From the date on which tax was deducted, जिस दिन आपने TDS काटा था वहां से लेकर up to the date on which such tax is actually paid to the government, जिस दिन एक्चुअल में आपने TDS पे किया किसको, गवर्नमेंट को, इस पूरे पीरियड का आपके ऊपर इंटरेस्ट लग जाएगा 1.5%। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये था, अ, अगर आपने टाइम से TDS नहीं काटा या काटा था बट पे नहीं किया तो क्या इंटरेस्ट होगा। इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं फ्रेंड्स। देखिए फ्रेंड्स, ये एग्जाम्पल है कि जो TDS डिडक्टेबल था, मतलब जिस दिन TDS काट लेना चाहिए था वो डेट थी फिफ्थ जनवरी 2022। कितना TDS काट लेना चाहिए था? 1 लाख। लेकिन एक्चुअल में TDS कब काटा गया? 18 फरवरी। ठीक है, फिफ्थ जनवरी को TDS काट लेना चाहिए था, काटा कब गया है? 18 फरवरी को। तो इंटरेस्ट कैसे लगेगा? यहाँ पर क्या हो रहा है, लेट डिडक्शन हो रहा है। तो लेट डिडक्शन के लिए कितने, कितने, आ, कितना इंटरेस्ट है? 1%। अब यहाँ पर एक महीने के लगेगा कि दो महीने के लगेगा? तो देखिए फिफ्थ जनवरी से फिफ्थ फरवरी एक महीना हो गया, उसके बाद 18 फरवरी। तो हमने क्या पढ़ा हुआ है, part of the month. Part of the month को भी पूरा महीना मानना है, तो यहाँ पर डेढ़ महीने का इंटरेस्ट नहीं लगेगा, पूरे दो महीने का इंटरेस्ट लग जाएगा। तो कैसे लगेगा? 1 लाख का 1% और फिर उसको दो महीने में कन्वर्ट कर लेंगे, दो डिवाइडेड बाई ट्वेल्व, ऐसे करके जो इंटरेस्ट आया वो कितना आया, 166.67। ठीक है, समझ में आ रहा है? जितना TDS काटना है उसके ऊपर इंटरेस्ट कैलकुलेट किया जाएगा। TDS काटना था 1 लाख, तो 1 लाख का 1% फिर उसको 2 महीने में कन्वर्ट कर लिया। ठीक है, सिंपल मैथ है। तो ऐसे हमें इंटरेस्ट का कैलकुलेशन करना है जब हम TDS या तो लेट डिडक्ट कर रहे हैं या हमने डिडक्ट तो टाइम पे कर लिया था बट पेमेंट लेट हो गया। ठीक है फ्रेंड्स, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। कोई कंफ्यूजन है comment सेक्शन में मुझसे पूछिए। मेरा टेलीग्राम नंबर है, Telegram Channel है, वहाँ पूछ सकते हैं। मेरे व्हाट्सएप नंबर पर मुझसे पूछ सकते हैं। और फिर फ्रेंड्स ज़्यादा कंफ्यूजन है तो आप वीडियो को रिवाइंड करके दोबारा देख सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, आगे चलते हैं।
सो फ्रेंड्स, ये तो थी कि जब आप पेमेंट डिले करते हो तो उसके ऊपर इंटरेस्ट लग जाता है। अब देखते हैं कि अगर आप TDS का रिटर्न टाइम पे फाइल नहीं करते हैं तो क्या कोई लेट फीस एप्लीकेबल होती है? तो यस फ्रेंड्स, अगर आपने TDS का जो रिटर्न है, जो भी हमने देखा कि क्वार्टरली बेसिस पे फाइल किया जाता है, उसको आपको फाइल करने में हो जाता है डिले, तो फिर आपने कर दिया पाप, और अगर आपने कर दिया पाप तो आपको मिलेगी सज़ा। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि आपको कितनी सज़ा मिलेगी। तो सेक्शन 234 ई ये कह रहा है कि a fee of 200 rupees per day, दो सौ रुपये पर डे के हिसाब से आपके ऊपर लेट फीस लगती रहेगी। अगर आपने डिले कर दिया 10 डेज तो लेट फीस कितनी हो गई? 2000। अगर आपने डिले कर दिया कितना? 100 डेज, तो कितना हो जाएगी? 20,000 की पेनाल्टी। तो ये पेनाल्टी लगती रहती है। ठीक है फ्रेंड्स, ये कब से लगेगी? जो ड्यू डेट है TDS, TDS return की, वहाँ से लेकर के जिस दिन आपने रिटर्न फाइल किया है। ठीक है फ्रेंड्स। अच्छा, सेकंड पॉइंट क्या कह रहा है कि जो भी पेनाल्टी होगी इस सेक्शन में shall not exceed total amount of TDS. जितना भी आपने TDS काटा है उससे ज़्यादा पेनाल्टी नहीं लगेगी, और सही भी है भाई। आपको TDS काटना था, मतलब काटा है सिर्फ 5000 और पेनाल्टी लग जाए 1 लाख, तो बहुत नाइंसाफ़ी हो जाएगी। तो लॉ क्या कहता है, जितना आपको TDS काट, जितना आपने TDS काटा है उससे ज़्यादा पेनाल्टी हम आपके ऊपर नहीं लगाएंगे। ठीक है। तो और थर्ड पॉइंट क्या कह रहा है कि TDS return फाइल करने से पहले पहले आपको जितनी भी पेनाल्टी है वो पे कर देनी है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये थी पेनाल्टी TDS return टाइम से फाइल ना करने की। कुछ ऐसे भी लोग हैं जिनको अगर आप पेमेंट कर रहे हो तो कोई TDS की रिक्वायरमेंट नहीं है, और ये हैं हमारे गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट्स। गवर्नमेंट ने खुद को भैया एग्जेम्प्ट कर लिया है कि जब हमको तुम लोग पैसा दोगे तो कोई TDS मत काटना। क्यों? क्योंकि TDS काट के भी किसको देते हो? गवर्नमेंट को। तुम हमारा ही पैसा काट के हम ही को दोगे तो इतनी मेहनत क्यों करोगे? तो गवर्नमेंट ने बोला है कि no TDS on any sum payable to, payable to whom government या कोई आरबीआई या कोई कॉरपोरेशन है जो सेंट्रल गवर्नमेंट या सेंट्रल एक्ट के अंदर इस्टेब्लिश होते हैं, ठीक है, म्यूचुअल फंड वगैरह, इन लोगों को कोई भी पेमेंट करोगे तो कोई TDS काटने की ज़रूरत नहीं है। ये लोग TDS के कॉन्सेप्ट से ऊपर उठ चुके हैं, इनके ऊपर TDS की एप्लीकेबिलिटी नहीं होती है। ठीक है फ्रेंड्स, तो ये थे TDS के कुछ और कॉन्सेप्ट। अब हम नेक्स्ट यानी कि जो TDS का पार्ट 3 होगा उसमें हम TDS के बाकी कॉन्सेप्ट कवर करेंगे। फ्रेंड्स, वीडियो अच्छा लगा हो लाइक मार दो, अगर मेरे वीडियो से आपकी नॉलेज बढ़ रही हो तो channel को सब्सक्राइब भी करो और अपने फ्रेंड्स तक शेयर भी करो। मिलते हैं अपने अगले वीडियो में एक और नॉलेजेबल, अ, जर्नी के साथ। ठीक है फ्रेंड्स, तब तक के लिए थैंक यू, गुड बाय।